क्या दोस्तों आपके साथ भी बार बार storage full होने का मैसेज आता है? आपके मोबाइल में भी इनसफिशिएंट Storage का नोटिफिकेशन आता है बार बार और आप उसमें इतना Data यूज नहीं कर पाते हैं, इतना Data भी नहीं रखते हैं जितना जो है आपकी जितनी जल्दी मेमोरी फुल हो जाती है। तो दोस्तों अगर आपके साथ यही प्रॉब्लम है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे खुफिया एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं जिससे आपके मोबाइल को वो बिल्कुल भी फ्री कर देगा, आपका मोबाइल का जो फालतू Data है बिल्कुल भी हटा देगा और आपकी मोबाइल में बहुत Storage आ जाएगा ऑटोमेटिकली। आप अगर आपके मोबाइल में यही प्रॉब्लम है, अगर नहीं भी है तो भी आप इस एप्लीकेशन को ट्राई करके देखिए एक बार, यह आपके मोबाइल को और फास्ट बना देगी, आपकी मेमोरी को बढ़ा देगी। तो अगर आपके साथ भी इनसफिशिएंट Storage का मैसेज आता है बार बार तो बने रहिए इस वीडियो में। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। मेरा नाम मोहसिन और आप देख रहे हैं Mr TechEr. तो चलिए हम बढ़ लेते हैं अपनी एप्लीकेशन की ओर। सबसे पहले दोस्तों हमें एक एप्लीकेशन चाहिए होगी। एप्लीकेशन का नाम है, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, डुप्लीकेट file remover. इस एप्लीकेशन का लिंक यहाँ पर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर App Link होगा तो यहाँ से आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं या फिर आप playstore पर जाकर सर्च कर सकते हैं डुप्लीकेट file remover. ये एक दो एम बी की एप्लीकेशन है। इसे इंस्टॉल करने के बाद इसे आप उसे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद ये आपसे परमिशन मांगेगा तो आपको परमिशन अलाउ कर देनी है। परमिशन अलाउ करने के बाद आपके सामने यहाँ पर कुछ एड्स आएंगे तो आपको इसे हटा देना है फिलहाल के लिए। अब उसके बाद यहाँ पर आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा, scan duplicate image, scan duplicate audio, scan duplicate video, scan duplicate doc, documents, scan all others files. तो आपको एक एक करके सारे फोल्डर्स को स्कैन कर लेना है। जैसे कि मैं दिखा देता हूं, स्कैन डुप्लीकेट इमेज, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये स्कैनिंग चल रही है तो आपको थोड़ी देर वेट करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इकतीस फाइल पाई गई है मेरे मोबाइल में डुप्लीकेट, ठीक है, जो कि मेरे मोबाइल में फालतू का स्पेस ले रही थी। ये आपने दो पॉइंट सिक्स फाइव एम बी की है तो इसे मैं डिलीट कर देता हूं, ठीक है। अब यहां से मेरा दो एम बी, ढाई एम बी जो है वो फ्री हो गया है मोबाइल में। अब उसके बाद यहाँ पर ये थोड़ी देर वेटिंग चलेगी, लोडिंग चलेगी, आपको थोड़ी देर लोडिंग चलने देना है। उसके बाद आपको करना क्या है, स्कैन डुप्लीकेट ऑडियोज पर क्लिक करना है। स्कैन डुप्लीकेट ऑडियोज पर इसी तरीके से आपके सारे डुप्लीकेट ऑडियो आ जाएंगे। और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये एक सौ छत्तीस एम बी की है ये फाइल आपकी। ये आप यहाँ से रिमूव कर दीजिए, या देख पा रहे हैं आप ये रिमूव हो चुकी है, एक सौ छत्तीस एम बी खाली हो चुकी है। अब आप देख लीजिए स्कैन डुप्लीकेट वीडियोस, तो यहाँ पर देख पा रहे हैं ये इसमें कुछ ज्यादा बड़ा Data होगा इसलिए ये ज्यादा टाइम लेगा, तो थोड़ी देर मैं वीडियो पॉज कर देता हूँ। तो जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मेरी सारी डुप्लीकेट वीडियो आ चुकी हैं जो कि बहुत ही ज्यादा स्पेस ले रही थी। आप देख पा रहे हैं तैंतालीस फाइल्स हैं और थ्री पॉइंट सिक्स जीबी का ये साइज है इनका, ठीक है। तो आप देख पा रहे हैं साढ़े तीन जीबी बहुत हो गया जो कि मेरे मोबाइल पर ये फालतू में भरा हुआ था। ये डुप्लीकेट सारी फाइल थी, ये मुझे पता नहीं था और मैंने इस एप्लीकेशन की मदद ली और मैंने साढ़े तीन जीबी जो है अपनी क्लीन कर लूंगा। तो यहाँ पर आपको डिलीट नाउ पर क्लिक करना है, ओके कर देना है। उसी हिसाब से ये आपकी साढ़े तीन जीबी डाटा जो है वो फ्री हो जाएगा। तो आप देख पा रहे हैं तैंतालीस फाइल्स रिमूव्ड। इसी तरीके से आप अपने डॉक्यूमेंट्स और ऑल अदर फोल्डर्स को भी रिमूव कर सकते हैं, क्लीन कर सकते हैं और अपने मोबाइल की स्टोरेज को बढ़ा सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो आशा करता हूं दोस्तों आपको ये एप्लीकेशन, ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये दोनों चीजें पसंद आई तो इस वीडियो कर दीजिए ज्यादा से ज्यादा लाइक, अपने दोस्तों में कर दीजिए शेयर, Mr TechEr चैनल को SUBSCRIBE करिए। Thank you friends.